देख रहे हैं वतन वापसी पर टी ट्वेंटी के विश्व विजेता रोहित और उनकी आ, सेना की जो स्वागत की तैयारियाँ हैं इस वक्त देश भर में और ख़ासतौर पर मुंबई में जहाँ पर ये विजय जुलूस निकाला जाना है नरीमन पॉइंट से वानखेड़े स्टेडियम तक। तस्वीरें आपको लगातार दिखा रहे हैं, एक बार फिर से आपको दिखाते हैं तस्वीरें और जो बस का रूट होना है, जो एक स्पेशल रूप से तैयार की गई बस, वो रूट भी आप अपने स्क्रीन पर इस वक्त देख सकते हैं। और दाहिनी ओर देख सकते हैं जब जब क्रिकेट के विश्व विजेता बनने के चार लम्हे आए भारत में, आ, वो आप देख सकते हैं। इसमें से तीन लम्हे ऐसे रहे जब हमने दुनिया में जाकर नाम कमाया। दीपक शर्मा जी आपका रुख करेंगे, जिस तरह से पहले भी मैं आपसे जानना चाह रहा था, चौथी बार कप जीता है आईसीसी विश्व कप का, हालांकि चैंपियंस ट्रॉफी भी हम जीत चुके हैं, लेकिन मैं वर्ल्ड कप की बात करूंगा आपसे। चौथा विश्व कप, दूसरा T20World Cup. आपको लगता है कि जब ये लम्हे आते हैं, एक तरह से देश तो यूनाइट होता ही है, लेकिन एक सिटीजन के तौर पर, देश के नागरिक के तौर पर कितनी बड़ी महत्वता होती है इन लम्हों की?
ऊपर होता है, हर भारतीय का गर्व से सिर ऊपर होता है। और खासतौर से जैसा आपने कहा कि वर्ल्ड कप की बात की, लेकिन मैं उससे ज्यादा बड़ा डिफाइनिंग मोमेंट मैं कहूंगा भारतीय क्रिकेट के लिए था जब वेस्ट इंडीज में जीत दर्ज की थी, गावस्कर और दिलीप सरदेसाई उसके नायक रहे थे, और उसके बाद में 71 में ही, अ, उसके इंग्लैंड के अंदर जो जीत दर्ज की थी वे डिफाइनिंग मोमेंट थे। यानी तब से भारतीय क्रिकेट को एक कॉन्फिडेंस मिलना शुरू हुआ था और उसके बाद 83 ने तो, अ, विश्व में स्थापित कर दिया था भारतीय क्रिकेट को। और उसके बाद से लगातार आप देख रहे हैं कि ये तीन वर्ल्ड कप जो आपने गिनाए हैं, इस तरह जो जीते हैं भारत ने, तो उससे एक विश्व का शक्ति के रूप में स्थापित हो चुका है और भारत, अ, खेल जगत में भी धीरे-धीरे एक शक्ति बनता चला जा रहा है। ये पिछले हमने पिछले ओलंपिक्स, एशियाड वगैरह में जो पदक तालिका में वृद्धि हुई है उसके जरिए हमने देखा है। तो कुल मिलाकर भारतीय, हर भारतीय नागरिक का सिर गर्व से ऊपर उठता है ऐसे जब मोमेंट्स आते हैं। और जहां तक आपने कहा कि ऐसे मोमेंट्स, मैं समझता हूं कि प्रकाश पादुकोण का, अ, ऑल इंग्लैंड जीतना, गोपीचंद पुलेला गोपीचंद का ऑल इंग्लैंड जीतना, अ, ये सब बड़े-बड़े मोमेंट्स थे। और उसके बाद खासतौर से ऐसा स्वागत जो मैंने देखा था, कर्नल राज्यवर्धन सिंह राठौड़ जब एथेंस में पदक जीत कर लौटे थे निशानेबाजी में, तो उनका जो स्वागत हुआ था बहुत ही भव्य स्वागत था। तो ये जो डिफाइनिंग मोमेंट्स भारतीय खेल जगत को मिले हैं, यह मोमेंट भी उसी का अंग है। और मैं समझता हूं कि इससे भारतीय खेलों को बहुत ताकत मिलेगी, एक जो छोटे बच्चे हैं उनको प्रेरणा मिलेगी और वे देखेंगे कि इस तरह यदि खेलों में भी करियर बनाते हैं तो एक हीरो के रूप में स्थापित हो सकते हैं और इतने स्वागत के लिए इतनी ज्यादा संख्या में लोग उमड़ सकते हैं। तो निश्चित रूप से प्रेरणा का स्रोत है, गर्व का स्रोत है। तो ऐसे मोमेंट्स भारतीय खेल जगत को मिलते रहने चाहिए, मेरा ये मानना है। जी
जी, निश्चित रूप से अब, अब ऐसे मोमेंट मिलते रहने चाहिए। तस्वीरें आप इस वक्त पर देख सकते हैं, चार तस्वीरें आपको दिखाई पड़ रही हैं स्क्रीन पर।
सात की तस्वीरें, जब पहला टी ट्वेंटी विश्व कप भारत जीत कर आया था उन्नीस सौ तिरासी का वो ऐतिहासिक पहला विश्व कप, दो हज़ार ग्यारह का विश्व कप, वो तस्वीर गेटवे ऑफ india पर आप देख सकते हैं जहां कप्तान धोनी पहुंचे थे। उस वक्त उन्होंने बाल मुंडवाए थे और युवराज सिंह के साथ की तस्वीरें। फैंस के रिएक्शन लगातार आ रहे हैं, वो भी आपको सुनवा देते हैं।
Never seen something like this in my life. It's totally mad.
India team जो वर्ल्ड कप यहाँ से क्या आप कब से इंतजार करें इंडिया टीम यहाँ पे जीत आपके घर के सामने से?
मैंने जब सुना like two days ago when they announced it, I've been waiting since then. I planned all my work accordingly so I could be free for this.
ये जिस प्रकार की भीड़ दिख रही है, आपने इससे पहले भीड़ कब देखी थी?
कभी नहीं, I've never never seen something like this. It's totally totally crazy and it just shows like the true spirit of India, how we all are together for cricket. I think all these people have taken a day off. It's like a proper holiday for us just to see maybe one minute of looking at them pass with the Victory Cup.
कह रहे हैं कि इन्होंने पहले से ही प्लान किया था और किस तरह से छुट्टी लेनी है कामकाज से भी और इस लम्हे में शामिल होने के लिए उसको पहले से प्लान कर लिया था। नहीं, प्रशंसकों का भरोसा पूरा था कि इस बार घर कब आने वाला है। ये बड़ी बात है। इस, इसी को कहते हैं कि जो सपोर्ट होता है अपने जो खिलाड़ियों के लिए उसको कितना मजबूती देते हैं इस तरह के प्रशंसक। भरतपुर से भी, अब सिर्फ मुंबई और वहीं पर ही बात सीमित नहीं है, भरतपुर में भी प्रशंसक हैं और उनका भी इस वर्ल्ड कप जीतने पर रिएक्शन आया, वो भी सुनवा देते हैं।
भारत ने T20 वर्ल्ड कप सत्रह साल बाद जीता है और india ने दक्षिण अफ्रीका को 29 जून को छह रन से हराया था। आज भारत टीम भारत लौटी है और जश्न मनाया जा रहा है, लोगों में खुशी का माहौल है। मैं भरतपुर में मौजूद हूं, लोगों से बात कर लेते हैं कि india जिस तरह से वर्ल्ड कप जीती है सत्रह साल बाद, किस तरह का माहौल है और क्या खुशी है। क्या नाम है सर?
शत्रुघ्न तिवारी, सचिव जिला क्रिकेट संघ भरतपुर।
सर क्या कहेंगे, सत्रह साल बाद india वर्ल्ड कप जीती है सर?
ये डेढ़ सौ करोड़ भारतवासियों की जीत है और ये सत्रह साल बाद जीत जो भारत को मिली है, इससे बड़ी खुशी इस देश में कभी नहीं हो सकती। ये मानो आप दिवाली बन रही है देश में। आज भारत की टीम खिलाड़ी भारत लौटे हैं, शाम को मुंबई में प्रोग्राम है। आज देश के प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी दिल्ली में सब खिलाड़ी से मिलेंगे। इससे बड़ा गर्व की बात नहीं हो सकती। देश का प्रधानमंत्री खिलाड़ी से मिल रहा है, उनका उत्साहवर्धन कर रहा है। जब टीम हारी थी दो हज़ार ग्यारह में, जब भी देश के प्रधानमंत्री जी उनका उत्साहवर्धन करने के लिए पहुंचे थे, उनकी जोश और उनका साहस उमंग है कि आज भारत वर्ल्ड कप जीता है।
बिल्कुल देखिए, जिस तरह से india ने वर्ल्ड कप जीता है, लोगों में खुशी है। और भी है, देखिए आपका क्या नाम है,
अर्चित राज तिवारी।
क्या कहेंगे आप india की जीत पर?
india जीत गई, मैं बहुत खुश हूँ। जिस दिन जीती थी उस दिन पटाखे चलाए थे और डांस करे थे।
अच्छा देखिए, बिल्कुल ये छोटा सा बच्चा ये कह रहा है जिस दिन india जीती थी उस दिन इन्होंने पटाखे चलाए थे, डांस भी किया था। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सर अवधेश खटाना है, एस आर क्रिकेट एकेडमी से।
क्या कहेंगे आप जीत को लेकर के?
देखो, बहुत ही शानदार जीत थी और भारत को इस टूर्नामेंट की बहुत आवश्यकता थी। लगातार भारत कोशिश करे जा रहा था, फाइनल सेमीफाइनल लगातार भारतीय टीम पहुंच रही थी। कहीं ना कहीं किस्मत का साथ नहीं था, इसलिए बड़े मैचों में india एक मैच हार के बाहर हो रही थी। 2023 में बहुत अच्छे खेले हम, हम ट्रॉफी डिजर्व करते थे। ऑस्ट्रेलियन टीम ने भी बोला था कि एक अच्छी टीम वर्ल्ड कप नहीं जीत पाई है, दिन दिन की बात होती है। अहमदाबाद में जब हारे थे, उन्हीं खिलाड़ियों ने इस वर्ल्ड कप को जीतकर भारत देश का सम्मान बढ़ाया है और ट्वेंटी ट्वेंटी में भारत के सम्मान में दूसरी ट्रॉफी हम लेके आए हैं।
बच्चू सिंह जी, आप क्या कहेंगे जिस तरह से india 70 साल बाद जीती है?
देखिए, पूरे देशवासियों को खुशी है कि india का जिसका जीत का इंतजार कर रहे थे वो जीत आखिर मिल गई। पिछली बार वर्ल्ड कप में नहीं मिल पाई, लेकिन अब के मिली है। और india का तो लोकप्रिय गेम है ये, तो हर व्यक्ति चाहता है गेम से जुड़ना। और ऐसे जीतते रहे तो हमारे बच्चों को आने वाले जो टीम है भरतपुर की, उसको भी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनना है, तो इन बच्चों को भी आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। और ये ऐसे जो rohitsharma जैसे, viratkohli जैसे प्लेयर ये भी बनना चाहेंगे आगे।
क्या कहेंगे आप जीत को लेकर?
हमें बहुत खुशी हो रही है कि आज हमारा india जीत चुका है T20 World Cup, और इससे और बड़ी खुशी और कोई बात नहीं है, और ये हमारे लिए भी गर्व की बात है।
आप क्रिकेट खेलती हैं? आपका क्या नाम है?
काजल। हमें बहुत खुशी है कि हमारा देश हमारा भारत जीत चुका है, देश चुका है।
आप क्या कहेंगे इस जीत को लेकर के?
हमें बहुत खुशी हुई है और मैं भी चाहूंगी कि मैं india की टीम से जुड़ूं और खेलूं आगे से।
बिल्कुल देखिए यार, ये भरतपुर के लोग थे और जिस तरह से india ने 70 साल बाद दक्षिण अफ्रीका को छह सात रन से हरा करके T20 World Cup अपने नाम किया है। लोगों में खुशी है। उस दिन इन लोगों ने जश्न मनाया था, पटाखे चलाए थे, एक दूसरे को मिठाई खिला करके बधाई दी थी। भरतपुर से NDTV के लिए ललितेश कुशवाहा।
और अब आपको सीधा लिए चलते हैं इस वक्त पर Mumbai एयरपोर्ट, जहां पर टीम जल्द ही पहुंचने वाली है। और अब तो शायद समय है कि टीम पहुंच भी चुकी हो, वहां से निकलेगी और फिर नरीमन पॉइंट का रुख करेगी। सीधे तस्वीरें आपको वहां की दिखाते हैं और फिर हमारे एक पैनलिस्ट के पास भी आपको लिए चलेंगे कि किस तरह से यहाँ से एयरपोर्ट के बाद जो सिलसिला शुरू होगा विजय जुलूस का, वो आगे रहने वाला है। चार अलग-अलग मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं और फैंस के लगातार रिएक्शन इस वक्त पर आ रहे हैं, क्योंकि अब निश्चित रूप से उन्हीं का लम्हा है। ये लम्हा विश्व कप विजेताओं का ज़रूर है, वो जो ऐतिहासिक इतिहास बना बारबाडोस में, लेकिन ये लम्हा वाकई प्रशंसकों का है और उन्हें सुनाना चाहिए। प्रशंसकों का फिर से रुख करते हैं।
I think all these people have taken a day off. It's like a proper holiday for us just to see maybe 1 minute of looking at them pass with the Victory Cup.
India की जो जीत है, जीत को आपकी Look the India has won the World Cup.
It was amazing when I was watching that match and uh, that Rohit Sharma's catch. I think I've never seen a catch like that. It was too good.
Suryakumaryadav taking the catch.
Sorry.
ये तस्वीरें आप देख सकते हैं इस वक्त पर मुंबई से आ रही सीधी, जहां पर मुंबई एयरपोर्ट पर टीम पहुंचेगी और उसके बाद नरीमन पॉइंट का रुख करेगी। एयरपोर्ट के बाहर की तस्वीरें आप इस वक्त पर लाइव देख रहे हैं। यहाँ भी प्रशंसक बड़ी तादाद में मौजूद हैं, सिक्योरिटी के पूरे इंतजामात हैं और पूरी तरह से कॉर्डन ऑफ करके खिलाड़ियों को बस तक लेकर जाया जाएगा, जहां बस में सवार होने के बाद सुरक्षा घेरा उनके साथ बस में भी मौजूद रहेगा और आगे भी गाड़ियां सुरक्षा कर्मियों की चलती रहेंगी और फिर ये कारवां बढ़ेगा आगे नरीमन पॉइंट से शुरू होकर वानखेड़े स्टेडियम तक। अब फिर से रुख करते हैं, दीपक महान साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं, दीपक शर्मा जी हैं और ऋषि बागड़ी भी हैं। महान साहब, एक बात जिस तरह से दीपक शर्मा जी ने कही कि इस तरह के लम्हे वाकई कम होते हैं और क्रिकेट ने ज़्यादा दिए हैं, लेकिन दूसरे खेल जो हैं उनमें भी एक दौर में हुआ करते थे, फिर बाद में कम हो गए। हालांकि अब ओलंपिक्स में पदक बढ़ने लगे हैं और दूसरे, चाहे वो हम बैडमिंटन की बात कर लें, कुश्ती की बात कर लें, कप्स आने लगे हैं और फिर खिलाड़ियों को रिकॉग्निशन मिलने लगा है दूसरे खेलों में भी। एक बड़ी बात इस दौरान देखने को मिली कि जो सिस्टमिक सपोर्ट था वो भी काफ़ी बड़ा है। मसलन अगर प्राइम मिनिस्टर का खुद वन ऑन वन इंटरेक्शन कर लें, चाहे वो लूज मोमेंट्स हो चाहे फिर जीत हो, उनका भी बड़ा जुड़ाव इस तरह से रहा है कि जब एक देश का जो मुखिया है वो भी साथ खड़ा रहता है खिलाड़ियों के, तो उससे भी बड़ा गौरवान्वित और आत्मविश्वास करने वाला होता है। और वो you keep you know get going type वो होता है कि भाई हमको आगे बढ़ते रहना है, जब देश हमारे साथ है, देश की सरकार हमारे साथ में है, और उससे फिर इस तरह की बड़ी जीत में भी मदद मिलती है। क्योंकि सात महीने पहले हारने पर प्रधानमंत्री भी मौजूद थे उसी अहमदाबाद के कप में, वहां पर भी बात हुई थी खिलाड़ियों से, और आज फिर एक और बातचीत हुई लंबी।
जी हाँ, अगर मेरी याददाश्त सही है तो आ, मैंने ये देखा है कि 1975 में जब हम वर्ल्ड कप हॉकी जीते थे अजीत पाल सिंह की कप्तानी में, तब भी उनका स्वागत बहुत गर्मजोशी के साथ हुआ था।
हम्म।
आज जो दूरसंचार है, टेलीविज़न है, इंटरनेट है, इसके युग में लोगों को हर चीज़, हर खेल का प्रत्यक्ष सामने देखने को मिलता है एक एक लम्हा, और इसलिए हर किसी की धड़कन उन खिलाड़ियों के साथ जुड़ी होती है। लेकिन जिस ज़माने में हॉकी हमारी प्रधान थी और विश्व में डंका बजा रही थी और हम लोगों ने कई बहुत अच्छे ओलंपिक के टाइटल्स जीते, गोल्ड मेडल जीता, वर्ल्ड कप जीता, उस ज़माने में लोग ज़्यादातर सिर्फ रेडियो से जुड़ पाते थे, लेकिन उसके बावजूद भी पूरे देश में एक जोश का संचार होता था, एक सकारात्मक लहर जाती थी।
और उसके बाद भी आप देखिए कि ऐसा नहीं है, दूसरे खेलों ने भी बहुत कुछ अच्छा किया है। विल्सन जोन्स ने बिलियर्ड्स में 1961-62 के आसपास वो वर्ल्ड चैंपियन बने। उनके बाद माइकल फरेरा ने बहुत साल तक हमारे को वर्ल्ड चैंपियन होने का गौरव दिलाया। साथ ही साथ आप देखिए कि विश्वनाथन आनंद या प्रकाश पादुकोण जब ऑल इंग्लैंड जीत के आए या बाद में जब गोपीचंद जीत के आए तो लोगों ने उनका बहुत स्वागत किया। फर्क सिर्फ इतना है कि अब क्रिकेट जो है वो एक तरीके से जनमानस के अंदर रच बस गया है। हर शहर, हर खेल का मैदान, हर सड़क, वहां पे आपको लड़के लड़कियां खेलते हुए दिखाई देते हैं।
हम्म।
और जिस तरीके से क्रिकेट एक तरीके से पूरे दुनिया की जो क्रिकेट है उसकी धुरी हिंदुस्तानी क्रिकेट है, तो जाहिर तौर पे हमारे यहाँ के दर्शक भी ज़्यादा हैं, हमारे यहाँ का जो जनसमूह है वो क्रिकेट को ज़्यादा देखता है। और जब कभी क्रिकेट में कोई हार होती है तो उस जनसमूह की जो उदासीनता होती है, जो उनके बीच में एक तरीके से तकलीफ होती है, वो भी ज़्यादा होती है। इसीलिए जब हम जीते हैं इतने साल बाद, तो ये एक तरीके से पूरे के पूरे देश के लिए हर्षोल्लास का एक बहुत अद्वितीय क्षण है और इस क्षण को लगभग सभी लोग जीना चाहते हैं।
हम्म।
कहीं ना कहीं ये भी बात सही है कि खिलाड़ी बिना दर्शकों के कुछ नहीं है। उनकी शुभकामनाएं, उनके शुभ संदेश, उनके प्रेरणाएं, वही उनको एक तरीके से जब वो देखते हैं एक स्टेडियम में इतने सारे लोगों को, तो उनके अंदर भी एक जोश आता है अपने खेल से कुछ कर दिखाने का।
बिल्कुल।
और इसी कारण से एक अच्छी टीम जब सब कुछ मिलजुल के काम करती है, जीतती है, तब फिर ये नेचुरली एक पूरे देश की जीत हो जाती है, एक टीम की नहीं होती।
और निश्चित रूप से बतौर प्रशंसक, और फिर जब भारत का वो तिरंगा होता है, जब लहराता हुआ दूसरे देशों की धरती पर, अगर 2011 वर्ल्ड कप को छोड़ दें तो बाकी तीनों वर्ल्ड कप, दूसरे तीनों वर्ल्ड कप हमने बाहरी ज़मीन पर जीते। ये एक बड़े अच्छी गौरव वाली बात होती है। इंग्लैंड में 93 83 वर्ल्ड कप हमने जीता, फिर हम 2007 में अफ्रीका में T20 world cup जीतते हैं, फिर 2011 का अगर देश में था, और अब वेस्ट इंडीज़ की धरती पर जीत कर आते हैं बारबाडोस में। आपको लगता है सात समंदर पार इस तरह से क्रिकेट भी पहुंचा है? इस बार इस बार वर्ल्ड कप अमेरिका में हुआ और वहां पर भी इसको काफ़ी सेलिब्रेट किया गया, यूएसए की टीम अभी हमारे सामने खेली। तो क्रिकेट भले ही जनमानस पर छा गया, ये सच बात है, क्रिकेट बड़ी तेजी से इसका एक तरह से कहें प्रशंसक वर्ग बढ़ा और इसने उस तरह से बड़े नाम भी पैदा किए। परफॉर्मेंस को लेकर भी एक बात होनी चाहिए कि जितना क्रिकेट में परफॉर्मेंस हो पाया उतना दूसरे खेलों में एक ज़माने में होता था। दीपक जी, जो आपने हॉकी की बात की, हमारा प्रधान गेम तो वही था, जो राष्ट्रीय गेम था, लेकिन उसमें कहीं ना कहीं एक तो डिग्रेडेशन आया और क्रिकेट ऊपर जाते गया। अब वो दौर आया कि क्रिकेट की प्रेरणा से वापस दूसरे खेल खड़े हो गए। मसलन आईपीएल के बाद अब कुश्ती की लीग देख लीजिए, आप बैडमिंटन की लीग देख लीजिए, कबड्डी लीग देख लीजिए, फुटबॉल वापस से एक बार स्टेट्स में आ रहा है। आपको लगता है ये शुभ संकेत है और ये जो क्रिकेट का मॉडर्नाइजेशन हुआ, वहाँ रिसोर्स आए, वहाँ पर एक तरह से कहें कि जो जीत का सिलसिला शुरू हुआ, उससे एक दूसरे गेमों को भी प्रेरणा मिली है?
जी हाँ, बिल्कुल, ये तो फैक्ट है कि एक तो बात माननी पड़ेगी कि जो बीसीसीआई का स्ट्रक्चर है वैसा दूसरे खेलों के जो संघ है उनका नहीं है। बीसीसीआई ने एक बहुत अच्छा कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर बनाया है, उसके अंदर जो पैसा आता है, जो स्पॉन्सरशिप्स हैं, जिस तरीके से कि टेलीविज़न के डील्स वगैरह, <clears throat> और इसमें बहुत कुछ योगदान पुराने लोगों का है, माधवराव सिंधिया का है, डालमिया जी का है, आईपीएस बिंद्रा साहब का है। तो बहुत से लोगों ने जो वर्षों में काम किया उसके कारण बीसीसीआई का स्ट्रक्चर इतना मजबूत हुआ और इसी कारण से बीसीसीआई ने स्टेट एसोसिएशंस को भी पैसे दिए, प्लेयर्स को, ग्राउंड्स को बहुत बेहतर किया।
हम्म।
अब दिक्कत यह है कि दूसरे जो खेल संघ है उनके अंदर भी लोग जो परफॉर्म कर रहे हैं, आप देखिए कि बिलियर्ड्स एक्चुअली में अगर आप देखें तो उसने हमारे को सबसे ज्यादा जीत दिलाई है। पंकज अडवाणी आज तक कम से कम एकमात्र आदमी है जिन्होंने कम से कम 10 या 12 वर्ल्ड टाइटल्स जीते, लेकिन उनको इस तरीके की कोई भी प्रसिद्धि नहीं मिल रही, उनको इस तरीके से जनसमूह कभी जानता भी नहीं है, वो शायद निकल जाए।
हम्म।
क्यों? क्योंकि बिलियर्ड्स एसोसिएशन या स्नूकर्स एसोसिएशन ने उस तरीके का काम नहीं किया जिससे कि इन लोगों को कहीं ना कहीं लोगों के बीच में, जनसमूह में जानकारी होती, लोगों को और आगे खेलने के लिए प्रेरणा मिलती। आप अगर पूरे राजस्थान में चले जाएं या आप पूरे बंबई में चले जाएं तो आपको जितने क्रिकेट के मैदान मिलेंगे या जितने क्रिकेट खेलने वाले मिलेंगे, उससे शायद एक सौवां भाग भी आपको एक बिलियर्ड्स का या स्नूकर का टेबल भी नहीं मिलेगा। तो ये जरूरी है कि दूसरी संघ भी इसी तरीके से काम करें। और क्रिकेट के संघ ने ना केवल लोगों को प्रेरणा दी है, लोगों को एक मार्ग दिखाया है, साथ के साथ जो पैसे दिए गए हैं, ओलंपिक्स की तैयारी में भी बीसीसीआई ने पैसा दिया, पिछली बार भी दिया, इस बार भी दिया, और भी कई तरीके की जो स्पॉन्सरशिप चल रही हैं स्टेट लेवल पे भी, जिस तरीके से क्रिकेटर्स को, पुरानों को पैसे दिए जा रहे हैं, पेंशन्स दी जा रही हैं, वो एक तरीके से बहुत बड़ा एक जिसको कहते हैं ना मैनेजमेंट का स्ट्रक्चर है, जिसको कि समझना चाहिए दूसरे खेलों को भी। और अगर वो इस तरीके से बहुत प्रोफेशनल एक सेटअप बनाएंगे तो डेफिनेटली दूसरे खेल भी आगे आएंगे। दिक्कत यह है कि खिलाड़ियों को जिस तरीके का प्रोत्साहन, जिस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, वो आज क्रिकेट के पास है, बाकी दूसरे खेलों के पास नहीं है।
अभिनव बिंद्रा गोल्ड मेडल जीते थे सिर्फ इसलिए क्योंकि उनके परिवार के पास इतने पैसे थे कि वो शूटिंग कर सकते थे, उस तरीके की शूटिंग की वो बुलेट्स ला सकते थे, उस तरीके का उन्होंने अपने घर में एक पूरा अरीना बनाया था, शूटिंग अरीना। हर किसी के बस की ये बात नहीं है। इसलिए क्रिकेट का आज जो कुछ हो रहा है वो बहुत सराहनीय है, लेकिन क्रिकेट के पैसे से दूसरों को भी फायदा मिल रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं इसके लिए बहुत ज़रूरत है कि देश की सरकारें थोड़ा सा जागृत हों, स्टेट एसोसिएशंस जागृत हों और वो एक कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर बनाएं जिसके अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर भी क्रिएट किया जाए।
हम्म।
ज़्यादातर जगह पे इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, इसलिए दूसरे खेल दब जाते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि वहां पे अच्छे खेल नहीं कर रहे, खेल बहुत अच्छा खेलने वाले थे। फुटबॉल में हम जानते हैं जरनैल सिंह वगैरह के टाइम से लेके आज भाईचंग भूटिया और अपने जो अभी
सुनील छेत्री,
छेत्री, सुनील छेत्री जो रिटायर हुए, सब ने बहुत अच्छा खेल खेला है।
जी। हम्म।
बैडमिंटन में बहुत अच्छे खिलाड़ी रहे हैं, हॉकी में बहुत अच्छे खिलाड़ी रहे हैं, टेनिस में कृष्णन, जयदीप मुखर्जी, प्रेमजीत लाल से लेके विजय अमृतराज, आनंद अमृतराज, रमेश कृष्णन और आज तक जो बच्चे खेल रहे हैं, सबने अच्छा खेल खेला है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो एसोसिएशंस कहीं नहीं है। आज अगर राजस्थान का ही अगर मैं बात करूं तो राजस्थान में किसी और क्रिकेट के अलावा किसी का स्ट्रक्चर ही नहीं है और इसीलिए खेल गर्त में जा रहे हैं।
हम्म।
इसलिए क्रिकेट की सराहना करनी चाहिए और क्रिकेट के पीछे अगर लोग दीवाने हैं तो इसमें बहुत बड़ा रोल स्पॉन्सरशिप का, कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर का, बीसीसीआई की प्लानिंग और मैनेजमेंट का है। ये बहुत जरूरी है और इसके लिए hats off।
हम्म। हम्म। Literally hats off. और ये बात इसलिए भी समझना ज़रूरी है, सिर्फ रिसोर्सेज संसाधन होने से भी ज़्यादा बड़ी बात ये है मान साहब, ये भी समझना पड़ेगा कि परफॉर्मेंस जो खिलाड़ी हैं, क्योंकि सवा सौ करोड़ में से जो 11 प्लेयर्स चुने जाते हैं, मान लीजिए 15 प्लेयर्स भी अगर हम मान के चलें, इंक्लूडिंग किसी एक इंटरनेशनल टूर्नामेंट की टीम को, उसके बावजूद उन परफॉर्मेंस करना बड़े मायने रखता है विश्व स्तर पर, वो सबसे ज़्यादा वही गौर काबिल रहता है। अब इस वक्त पे अलग अलग रिएक्शन आ रहे हैं, मैं आपके पास फिर से लौटूंगा दूसरे मेहमानों के पास भी। श्री गंगानगर में भी इस वक्त T20 वर्ल्ड कप जीतने के बाद प्रशंसकों का उत्साह देखने को मिल रहा है, वो भी आपको दिखाते हैं।
सत्रह साल के बाद भारतीय क्रिकेट टीम ने T twenty cricket world cup जीता है और आज वर्ल्ड कप जीतकर भारतीय क्रिकेट टीम वापस आ रही है। इसको लेकर भारतीय जो क्रिकेट के प्रशंसक हैं उसमें काफ़ी उत्साह है। हम उनसे बात करेंगे और जानेंगे कि किस तरह का उत्साह वो महसूस कर रहे हैं। आप बताइए।
सदियों की बात बताऊं कि गौरवपूर्ण एक क्षण होता है वो ज़िंदगी को बना देता है। और हम सभी भारतवासियों और जो भी क्रिकेट प्रेमी हैं वो उनके लिए इससे बड़ा खुशी का पल नहीं हो सकता कि भारत ने लगभग सत-, सत्रह साल बाद वर्ल्ड कप जीता, T20 World Cup. टीम, भारतीय टीम को, मैनेजमेंट टीम को, खासकर जैसे लोग कहते हैं कि राहुल द्रविड़ ने क्या रोल किया, मैं ये कहता हूं कि जय शाह ने भी जो रोल दिखाया कि उन्होंने अपनी टीम के साथ यानी वैसा ही खुशी का इजहार कर रहे थे जय शाह भी, जैसा एक खिलाड़ी कर रहा है। तो ये मैनेजमेंट क्या है कि अपने आप में एक मिसाल कायम करती है कि जो मैनेजमेंट, टीम प्रबंधन और कोच और खिलाड़ी मिलकर साथ चलते हैं तो ऐसी जीत देखने को मिलती है।
आप बताइए, आप क्या कहना चाहेंगे? आपसे हमने जिस दिन फाइनल था उस दिन भी बात करी थी और आपने बताया था कि कोहली का बल्ला चलेगा, चल भी गया।
चलना जायज़ था, पूरे वर्ल्ड कप में कोहली नहीं चला था तो फाइनल में तो लाजमी था कि उसका बल्ला चलना ही चलना है। एक प्लेयर नहीं था फाइनल में। आप देखें तो जसप्रीत बुमराह और आप देखें अर्शदीप, तो ऐसे कई प्लेयर थे जिन्होंने पूरे मैच का पासा ही पलट दिया। मैं, मैंने ये जहाँ तक देखा है कि बहुत से लोगों के फ़ोन भी आए मेरे पास और उन्होंने लगभग यही चर्चा हुई कि जब अक्षर पटेल का ओवर हुआ था तो अक्षर पटेल के ओवर में लगभग टीवी बंद कर दिए थे इंडिया ने। उन्होंने सोचा भी इंडिया हार गई, लेकिन जो कैच था suryakumaryadav का, हकीकत है इरफान पठान ने कहा जब तक मेरी सांसें चलेगी मैं इस कैच को नहीं भूलूंगा। हकीकत है मैच पलट दिया था उस कैच ने। क्लासिन था, दोनों टीमें बहुत अच्छी खेली, अफ्रीका भी बहुत अच्छा खेली है अफ्रीका, उसको ये नहीं कह सकते कि उसने गेम हल्का लिया, बहुत अच्छा खेली, लेकिन लास्ट के चार ओवर में इंडिया ने जो गेम दिखाया है ज़बरदस्त। आज मुंबई में वर्ल्ड कप देखेंगे, इंडिया के अंदर वर्ल्ड कप देखेंगे और याद रखा जाएगा ये कोहली की विदाई, rohitsharma की, जडेजा की, जो इन्होंने आज तक किया है इंडिया के लिए, इनकी विदाई ऐसी बनती थी और इंडिया ने इसको देखा है।
तो अलग-अलग जगहों से प्रशंसकों का आप रुख देख रहे हैं और जो प्रशंसकों का सैलाब उमड़ा है नरीमन पॉइंट पर, जो जीत की लहर है वो एकदम समंदर की लहर को आ, एक तरह से कहें उस पर भारी पड़ती हुई दिखाई दे रही है। फिलहाल पवन अटारिया हमारे सहयोगी अजमेर से जुड़ गए हैं, वहाँ भी कुछ प्रशंसक मौजूद हैं और अब एक तरह से कहें कि जयपुर से सटे हुए अजमेर में भी काफ़ी उत्साह रहता है क्रिकेट को लेकर। पवन, क्या माहौल है आपके आसपास लोगों में, क्या उत्साह एकदम? अब तो बस एक तरह से कहें कि वो जो विक्ट्री परेड है वो देखने की तैयारी वहां पर भी होगी।
ये भारतीय टीम के जैसे ही भारत, भारत के आगमन के बाद से ही तमाम जो खेल प्रेमी हैं अलग-अलग तरीके से उत्साहित हैं, खुशियां मना रहे हैं और जीत के जश्न में यहाँ पर अजमेर में एक फ्रेंडली एक मैच भी फुटबॉल का रख दिया है, क्योंकि यादगार पल बनाना है आज का, क्योंकि भारत आज T20 कप जीतकर अपने देश लौटी है। तो ये देखिए तमाम जो प्लेयर हैं वो हमारे साथ में हैं और अलग-अलग तरीके से जश्न मना रहे हैं। जी, भारतीय टीम जीतकर अपने देश लौटी है, क्या कहना चाहेंगे, कितने उत्साहित हैं?
देखिए, ये उत्साह हमें बहुत सालों बाद देखने, मेरे हिसाब से 11 साल बाद T20 World Cup उठाया है। और मैं बता रहा हूँ कि वो मैच ऐसा था कि लास्ट में ऐसा लग रहा था कि भारत टीम हार जाएगी, लेकिन सूर्य कुमार के वो उस कैच ने जो मैच का पासा पलटा है और उसके बाद लास्ट अंतिम ओवर में जो हार्दिक पांड्या ने जो बॉलिंग करी है, वो हारा हुआ मैच जीता था। तो उसका इतना ज़बरदस्त उत्साह है और इतनी ज़्यादा खुशी है कि हम उसको सेलिब्रेट करने के लिए आज एक मैच आयोजित किया है। और साथ ही साथ हमें बहुत खुशी है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री ने सबसे पहले हमारी टीम के आगमन पर उनका स्वागत किया और बॉम्बे में भी बहुत बड़ी रैली और ये सब कुछ आयोजन हो रहा है। हमने जिस दिन जीते थे उस दिन पूरे अजमेर शहर में पटाखा आतिशबाजी करी थी और हम भारत की इस जीत का श्रेय पूरी टीम को देते हैं, नॉट ओनली सिंगल मैन, पूरी टीम एक टीम की तरह खेली थी और कप्तान रोहित ने जिस तरह से टीम कॉम्बिनेशन बना के रखा, तारीफ काबिल था और हम बहुत खुश हैं भारत की इस जीत से।
जी देखिए यहाँ पर और भी आ, जानकार हैं। मैच को देखा आपने, फाइनल जीती टीम, अब भारत आ गया कप, कितना उत्साहित है, कितना एंजॉय कर रहे हैं?
सही है कि इससे बच्चों के साथ बच्चे जो आने वाले बच्चे हैं उनको मोटिवेट मिलेगा कि हमारी टीम ने अच्छा किया है, हमारे खिलाड़ियों को और अच्छा प्रोत्साहन मिलेगा और इसी तरह से टूर्नामेंट होते रहेंगे तो हमारे देश का भविष्य जो खेल के प्रति है वो बढ़कर चढ़कर बाहर आएगा, निखरेगा। तो हम तो ये चाहते हैं कि देश बार बार टूर्नामेंट जीतता रहे। हमारा जो वर्ल्ड कप आया, अब किसी जो पचास ओवर का वर्ल्ड कप होता है उसके लिए भी टीम जाए और जीत के आए।
जी बिल्कुल, देखिए यहाँ पर हर टूर्नामेंट में भारतीय टीम की जीत की यहाँ पर दुआ की जा रही है और भी यहाँ पर लोग हैं। हालांकि मैच देखिए यहाँ पर जो फुटबॉल का मैच है आज के दिन के लिए शुरू हो गया है। बताएं भाई साहब, कितना उत्साहित हैं, भारतीय टीम जीती है और भी खेलों में आगे बढ़े, क्या कहना चाहिए?
बहुत अच्छा सर, भारत टीम ने जीती, बहुत अच्छा बात है, धन्यवाद।
यहाँ पर देखिए हर एक लोग हैं जो कि खुशी मना रहे हैं। फुटबॉल का मैच यहाँ पर शुरू हो गया है। आज के दिन को एक ऐतिहासिक और स्वर्ण अक्षर में दर्ज किया जा रहा है अजमेर में कि भारतीय टीम उत्साहित है, भारतीय जो प्रशंसक है वो काफी उत्साहित यहाँ पर नजर आ रहे हैं। जी
पवन, पवन एक, एक, एक अगर आप तक आवाज़ पहुंच रही है, ये बात भी जानना चाहेंगे लोग, क्योंकि मैं आ, हमारे पैनलिस्ट से भी जानने की कोशिश करूंगा। आ, क्रिकेट आ, के विश्व विजयी होने पर उसको फुटबॉल से सेलिब्रेट किया जा रहा है, ये बड़े अच्छे दृश्य हैं। इसको, इसको बड़ा खुशनुमा एहसास है कि क्रिकेट हर जगह दिखाई पड़ता है, लेकिन फुटबॉल के जरिए सेलिब्रेट किया जा रहा है, ये अपने आप में अनूठा है, जो कि आगे बढ़ना भी चाहिए। आप जरा जानने की कोशिश कीजिए वहां जो प्लेयर्स मौजूद हैं कि आप क्रिकेट के कप के जब घर आया है उसकी जब खुशी में लोग जगह जगह क्रिकेट खेलते हुए बैट बॉल लेते दिखाई पड़ रहे हैं, उसको फुटबॉल के जरिए सेलिब्रेट करना, ये क्या कॉन्ट्रास्ट है, जरा समझने की कोशिश कीजिए इनसे।
हाँ जी, अब देखिए हम जानना चाह रहे हैं कि cricket match world cup final जीती ये team india और आप फुटबॉल के जरिए उत्साहित, क्योंकि आप खुद फुटबॉल के प्लेयर हैं, तो किस तरीके से इसको देख रहे हैं आप, किस तरीके से टूर्नामेंट करा?
देखिए, जैसा कि आपको मालूम है खेल सारे खेल ही होते हैं और क्रिकेट जीतती है तो फुटबॉलर कैसे।